हलो फ्रेंड, स्टेडी एड़्डा के यूटूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है देखिए ये चीज तो मैं आपसे सेयर कर चुका हूँ इस पर ध्यान मत दिजेगा इस समय जो GS के टोटल कोईस्टन है सारे के सारे कोईस्टन में अभी आपसे सेयर करने वाला हूँ और सबका सल्यूशन के साथ सेयर करने वाला हूँ कुछ एक दो कोईस्टन का सल्यूशन नहीं मिला है तो मैं आपको बता दूँगा आप उसको सब सर्च कर लीजेगा तो हो जाएगा मेरे पास करीब करीब 20 से 22 question आ चुके हैं वो सारे question मैं share आपसे करने जा रहा हूँ जी असका तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपको पता है क्या करना है please like और comment जरूर कीजेगा और जादा से जादा से जादा से जादा से जादा लोगों को जोड़िये जिससे मैं जादा से जादा मुझे मतलब वीडियो बनाना अच्छा लगता है जो जादा से जादा लोग देखते हैं तो second चीज जो question लिये हैं English में लिये हैं फिर उसको हिंदी में transfer करना बहुत मेनत की काम हो जाती है आपको कोई भी problem नहीं होगी विस्वास रखे तो चले चलते हैं question पर पहला question है who invented barometer अब barometer हिंदी में क्या होता है देखिए जिससे वाय मंडली दाब नापनी की जो मसीन होती है उसको हम क्या काते है बैरो मीटर काते हैं और ये हिंदी में कभी भी question नहीं पूछता कि हिंदी में इसका हरदम barometer के ही नाम से आता है इसका क्या काम होता है वाय मंडली दाब को मापना और इसका invention किसने किया था इसकी खोज किसने किया था इविन ग्लिस्टा टोरिसली नाम बहुत टिड़ा है तो इसको आप या जिसका नाम है और दूसरा नाम है एनोरोइड barometer दोनु का नाम यही है हिंदी में का कोई नाम नहीं है तो पूछने की possibility है देख लेजे आप स्टेज को next question पर चलते है what is the place of mercury in the solar system question पूछा है कि बुद्ध ग्रह का solar system में कौन सा place है अब इसमें कैसे option दिया था पहला प्लेस भी हो सकता है या option दिया हो सूर के पास ये भी हो सकता है तो जो भी हो sun के सबसे पास जो है बुद्ध ग्रह ही है आपका mercury ग्रह ही है ये देखिए sun के सबसे पास ये जो है आपका mercury ग्रह है अब जब बुद्ध ग्रह के बारे में ये question पूछ लिया है तो और question पूछ बन जाती है, जैसे क्या क्या, ये देखिए पहला तो ये सूर के सबसे निकट है, ये सबसे छोटा ग्रह है, अपनी धूरी पर 58.65 दिन में एक घूमता है, ये सूर के 4 और 88 दिन में एक बार चक्कर लगाता है, ये दिन अत्यदिक गर्म और रातें बरफीली होती हैं यहां ब पॉइंट है, आप देख लेना, अगर आप नीचे कमेंट करोगे, तो मैं हर ग्रह का इसी तरह पॉइंट वाइज करके मैं बना दूँगा, जिससे आप कर सकते हैं, विच नेवरिंग कंट्री सेकंड नेम इज बर्मा, भारत के कौन से पडोसी कंट्री का सेकंड नेम बर् अब म्यानमार क्यों बर्मा का question ही पूछा गया, आप सोच सकते हैं, क्यूंकि अभी देखिए रुया जो Muslim है, उनका बहुत case चल ला है, सारे world में उनकी बाते चल लाई है, और ये म्यानमार की गटना है, म्यानमार एकदम limelight में इसलिए ये question पूछा गया, next question देखते हैं, which roots are not eatable, अब ये देखिए, ये question depend करता है, option पे कि कौन सी जड़ खाने वाली नहीं है, not eatable, तो अब option में जैसा हो ऐसा answer होगा, हमारे पास option नहीं था, तो हमने कुछ share किया कि कौन सी जड़े खाई जाती है, जैसे प्याज हो गया, प्याज जड़ है और खाया जाता है, मुझे याद नहीं आ रहा है, रेड कलर की होती है, रेड कलर की आलू की तरह है, ये पूरी तरह से, और ये आपका carrot हो गया, carrot करी तरह से होती है, तो ये चीज़े खाय जाती है, अब इनके लावा कोई option नो तो, नहीं खाय जाता है, the region between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn, क्या पूछा था, Tropic Tropic of Cancer means Karkar रेखा और Tropic of Capricorn means Makar रेखा के बीच के region को क्या करते है, question ये पूछा था, ये देखिए, ये है आपकी Tropic of Capricorn, मतलब Makar रेखा और ये है आपकी करकर रेखा, और इनके बीच से जो है equator, बिसूत रेखा पास होती है, और इनके बीच के zone को क्या करते है, Taurič zone, Tauri जो उनको हिंदी में क्या काते हैं उस लड़ा कटी बंद देखिए जो लोग इंगलिस में देख रहे हैं जिनको अच्छा लग रहा होगा उनको मैं बता दूँ कि मैं ज्यादा तर वीडियो हिंदी में ही बताता हूँ और उसके थंबनेल के उपर आपको लिखा मिल जाता है कि ये वीडियो केवल हिंदी में तो आप तभी क्लिक किया कि जब उस पर लिखा न लिखा रहा हो कि केवल हिंदी में इससे क्या बता है कि आप क्लिक करेंगे वीडियो ओपन करेंगे आपको पसंद नहीं आएगी और दो लोग को दिया गया था अटल भीहरी बाचपई और मदन महल मौलवी मदन महल मौलवी कौन है फाउंडर आप बनारस हिंदु इनवर्सिटी इनके बारे में सब लोग जानता होगा अटल भीहरी बाचपई एक्स प्राइम मिनिस्टर एंड वन अप दे बेस्ट पालिया मेंटरी फॉर ओवर फोर डिकेट्स अमल गम कंटेन में एलिमेंट अमल गम अमल गम जो होता है उसमें में एलिमेंट कौन होता है तो देखिए अमल गम जो है मरकरी इजे मिक्सचर आप 2 और मोर मेटल विद मरकरी पारा मिन्स पारा के साथ कोई मिक्सचर होता है वो अमल गम कहलाता है 2 या में जो है मरकरी प्लस सिल्वर ही होता है मिक्सचर में क्या क्या होता है Mercury plus silver means चादी तो अगर आपको Mercury option में था तो आपको Mercury ही option करना था पारा Constitution came into existence on question क्या पूछा है Constitution came into existence up हमारा सम्मिधान कब आया तो इसका देखिए पूरा answer देखिए Constitution Assembly ध्यान से देखिए गए यहाँ पर मैंने सम्मिधान सभा लिखा है which came into on 11 December 1946 अगर पूछदे सम्मिधान सभा के बारे में तो 11 December 1946 को बना था और इसमें 145 meeting and a framed or dropped constitution हुआ था और एकदम last में it was approved on कब 26 November 1949 यह कब approved हो गया था 26 November 1949 और यह कब से effect में आया था यह effect में आया था 26 January 1950 से तो बन कब गया था 1949 में कब से प्रभाव में आया 26 January 1950 में और सम्मिधान सभा कब बनी थी 11 December 1946 तो यहां से यह तीन question पूछा जा सकता है next देखते हैं 2019 का cricket world cup कहां पे होने वाला है किस country में तो देखिए 2019 का cricket world cup England में होने वाला है Wales में और यह 30 माई से 15 जुलाई तक खिला जाएगा यह जो है आपका 12 क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा यह question important है पूछा जा सकता है और यह पांचवी बार जो है England के Wales में क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है Blood clot is due to deficiency of which vitamin देखिए जो रग्त का थक्का जमता है वो किस vitamin की वज़र से जमता है तो यह जो है vitamin के इसका सही answer होगा How many house are there in Indian constitution? 2 राजसभा मतलब कितने सदन है भारती ये सम्मिदान के अंदर तो 2 है राजसभा और लोकसभा कौन-कौन से? राजसभा और लोकसभा राजसभा को council आप state करते हैं और लोकसभा को house of the people करते हैं When sodium combines with fluoride देखिए sodium जब fluoride से combine होता तो क्या बनता है? इसमें तो 2-3 चीज़ बनते हैं chemistry का अगर deeply जाएंगे तो आपको 2-3 चीज़ मिलेंगे लेकिन अगर आपका option में sodium fluoride gas रहा होगा या crystal sodium fluoride crystal या gas रहा होगा तो वो option आपका जो है सही रहा होगा blindness caused by देखिए blindness मतलब जो आँखों से दिखाई नहीं देता हो किसके कारण होता है तो अब depending on option लेकिन vitamin A की कमी के कारण जो है आँख का रोग होता है कोई भी आँख का रोग जो है vitamin A की कमी के कारण ही होता है stone tool were found first in which age ये देखिए इस question का answer आपको ढूड़ना पड़ेगा और एक question और है which are the following age grieco-buddhist art तो ये dip and down option में था अब option में से कौन कौन सा option था वो हमें मिल नहीं पाया लेकिन ये दो question और था तो total 20 question करीब हो जा रहे है अब गीना तो नहीं हो लेकिन 20 से 22 question हो जा रहे है जैसे ही हमें math, English और reasoning के question मिलते है हम जरूर share करेंगे बस आप घुसाईएगा मत क्योंकि अगर math का हमें केवल एक question मिला तो मैं केवल उस एक question की वीडियो बना के आपके सामनेल लाओंगा तो thank you friend आसा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी